दिल्ली हिंसा में मौत का आंकड़ा बढ़ा। दिल्ली हिंसा में मरने वालों की संख्या अब 18 हो चुकी है। तो GTB अस्पताल में आज पाँच और लोगों की मौत हो गई। हेड कांस्टेबल समेत 18 लोगों की मौत हुई है। पुलिस वालों समेत हिंसा में 170 लोग घायल बताए जा रहे हैं। नॉर्थ ईस्ट दिल्ली के चार जिलों में कर्फ्यू लगा है। आधी रात एनएसए अजीत डोभाल ने हिंसाग्रस्त इलाकों का दौरा किया। jafrabad, यमुना विहार, वजीराबाद का जायजा यहाँ पर लिया गया है। तो गोकुलपुरी, सीलमपुर, मौजपुर, करावल नगर का भी दौरा किया गया है। तो आपको बता दें कि अब मरने वालों की संख्या तेरह से बढ़कर 18 हो चुकी है। तो आधी रात एनएसए अजीत डोभाल ने हिंसाग्रस्त इलाकों का दौरा भी किया, जिसके बाद सख्ती के आदेश यहाँ पर दिए गए और उपद्रवियों को सीधे गोली मारने के आदेश दिए गए, जिसके बाद से इलाके में फ़िलहाल जो हालात हैं वो सामान्य बताए जा रहे हैं। हालाँकि जो सेंसिटिव इलाके हैं उनमें कर्फ्यू लगाया गया है। तो दिल्ली हिंसा में मरने वालों की संख्या अब 18 हो गई है। दो तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर मुरादाबाद और नोएडा की है। तो आप देख सकते हैं ना सिर्फ़ दिल्ली बल्कि यूपी में भी खासा अलर्ट का जो असर है वो साफ़ तौर पर दिखाई दे रहा है। तो जहाँ भारी पुलिस बल को तैनात किया गया तो कई फ्लैग मार्च कर शांति बनाए रखने की अपील। तो दिल्ली हिंसा में अब मौत का आंकड़ा बढ़कर तेरह से अठारह हो चुका है। तो दिल्ली हिंसा में मरने वालों की संख्या अब अठारह हो गई है और इसी पर ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे संवाददाता अमित दुबे लाइव जुड़ गए हैं। हम उनका रुख कर लेते हैं। अमित, अब दिल्ली में हिंसा में मरने वाले लोगों का संख्या बढ़ चुकी है, तेरह से बढ़कर अठारह।
जी बिल्कुल, देखिए जिस हिसाब से 44 लोग जो है वो गोली लगने से घायल हुए थे, उसके बाद इस तरह से जो डॉक्टर से बात हुई है, कई की हालत गंभीर थी और यही वजह है कि तेरह से मौत का आंकड़ा बढ़ के अठारह हो गया है। पाँच लोग और आज जो है वो हिंसा में मारे गए हैं और बाकी जो घायल हैं उनका यहाँ पे इलाज चल रहा है। और हालाँकि अब जो माहौल की बात करें, सबसे बड़ी चीज कि jafrabad मेट्रो स्टेशन को जो बंद कर दिया गया था, जहाँ Shaheen Bagh की तर्ज पे महिलाएँ प्रदर्शन कर रही थी, उस jafrabad इलाके को खाली करा लिया गया है। हालाँकि प्रदर्शनकारी कह रहे हैं कि उन्होंने अपनी स्वेच्छा से उस इलाके को खाली किया है, जबकि दिल्ली पुलिस दावा कर रही है कि उस इलाके को खाली कराया गया है। यानी Shaheen Bagh की तर्ज पे जो jafrabad में प्रदर्शन हो रहा था वो प्रदर्शन अब नहीं हो रहा है। पूरी तरह से यातायात जो है वो सुचारू रूप से वहां पे चल रहा है। यहाँ भी जब high court की टिप्पणी आई, दिल्ली high court ने टिप्पणी की कि घायलों को पूरी तरह से फैसिलिटीज दी जाए, उन्हें बड़े अस्पतालों में भर्ती किया जाए, उसके बाद प्रशासन और ज्यादा अलर्ट हो गया है। हालाँकि GTB अस्पताल में घायलों को लेके सुचारू रूप से पहले से ही लगातार उनका इलाज किया जा रहा था। लेकिन इसके बावजूद जब high court ने संज्ञान लिया तो high court के बाद में एक्स्ट्रा डॉक्टर्स वहां पे, जिन डॉक्टर्स की छुट्टी रद्द की गई तो उन सभी डॉक्टर्स को वहां पे बुलाया गया है और घायलों का बाकायदा यहाँ पे इलाज किया जा रहा है। जी
आ, बिल्कुल, अगर अमित अभी फिलहाल हालातों की बात करें तो अभी क्या कुछ हालात यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं और जिस तरह से देर रात एनएसए डोभाल की तरफ से दौरा किया गया है, उसके बाद सख्ती के आदेश भी दिए गए हैं, तो सख्ती का किस तरह से असर देखने को मिल रहा है?
देखिए, सीआरपीएफ की आठ कंपनियां तैनात की गई, पैरामिलिट्री फोर्स की कंपनियां तैनात की गई। रात भर जो है जगह जगह पे मार्च हुआ है और खास करके जो मेन रोड्स हैं तो मेन रोड्स जो है वो पूरी तरह से शांत है। जो गलियों का माहौल है, लोगों में अब भी कहीं ना कहीं डर का एक माहौल जरूर दिख रहा है और लोगों ने अपने घरों को बंद कर रखा है, लोग घर से बाहर नहीं नहीं निकल रहे हैं। ऐसे में जबकि सीबीएसई की परीक्षा रद्द हो चुकी है, लेकिन जिन लोगों की परीक्षा दिल्ली के बाहर थी उन लोगों के लिए कहीं ना कहीं मुसीबत की घड़ी है। इस पे अब तक जो है प्रशासन ने कोई संज्ञान नहीं लिया है और ये भी एक बड़ी चीज सामने निकल के आ रही है। कुछ इलाके ऐसे दिख रहे हैं जहां धारा 144 लगाई गई, कर्फ्यू लगाया गया है, लेकिन ऐसे इलाके बहुत छोटे हैं और वहां पे भारी मात्रा में पुलिस बल तैनात किया गया है, क्योंकि कल जो कल या देर रात तक कई ऐसे इलाके थे जहां जो छिटपुट घटनाएं देखने को मिली उन जगहों पे पुलिस तैनात नहीं थी। पुलिस जो है जो मेन रोड और जो मेन हाईवेज है वहां पे पुलिस बल तैनात था और यही वजह हुई कि जो ये वारदातें हुई ये गलियों में हुई जहां पे आम लोग रहते हैं और उन गलियों से निकलने वाले लोगों को न सिर्फ पीटा गया बल्कि उनकी निजी संपत्ति से भी छेड़छाड़ की गई है।
हम्म
और
बिल्कुल अमित, आप हमारे साथ बने रहिए।
अब
तो दिल्ली हिंसा में मरने वालों की संख्या बढ़कर तेरह हुई है और अब इसी बीच अपडेट मिल रहा है दिल्ली हिंसा को लेकर सीएम केजरीवाल का ट्वीट सामने आया है। तो केजरीवाल ने दिल्ली में सेना बुलाने की मांग की है। तो जिस तरह के हालात है, सेना बुलाने की मांग, दिल्ली के हालात बेहद खराब, तो दिल्ली पुलिस हालातों को काबू करने में नाकाम रही। तो ये बड़ी खबर इस वक्त की आपको दे रहे हैं दिल्ली हिंसा से जुड़ी। तो दिल्ली में सेना बुलाई जाए, अरविंद केजरीवाल की तरफ से अब ये मांग की गई है कि दिल्ली में जो हालात हैं वो बेहद खराब। और लगातार हमारे संवाददाता अमित दुबे भी लाइव हमारे साथ जुड़े हुए, एक बार फिर से उनका रुख करते हैं। अमित, अब दिल्ली हिंसा को लेकर सीएम अरविंद केजरीवाल का ट्वीट सामने आया, उन्होंने कहा है कि दिल्ली में हालात बेहद खराब है, ऐसे में दिल्ली पुलिस भी कहीं ना कहीं नाकाम रही है हालातों को लेकर, तो और अब सेना को मंगाने की मांग यहाँ पर।
देखिए, अरविंद केजरीवाल के अगर बयान की बात करें तो पहला बयान जो है वो कल 11 बजे आता है, जब वो केंद्र सरकार और दिल्ली पुलिस पे आरोप लगाते हैं। उसके बाद गृह मंत्रालय में बैठक होती है अमित शाह के साथ। जब वो बैठक में शरीक होते हैं तो उनके सुर बदल जाते हैं। और उसके बाद जो मीडिया के सामने उन्होंने कहा कि दिल्ली में पुलिस बल की कमी है और पुलिस बल होना चाहिए और जिससे कि इस तरह की जो हिंसात्मक घटनाएं इन्हें रोका जा सके। और जो जिस तरह से कल मीडिया में उन्होंने बयान दिया था, ये ट्वीट उसी को दर्शाता है कि यहाँ पे अरविंद केजरीवाल ने सेना की मांग की है कि अगर सेना यानी जो पुलिस बल की कमी की बात की जा रही थी, अगर सेना आ जाती है, यहाँ पे सेना को यहाँ पे आदेश दिया जाता है तो ऐसे में पुलिस बल की कमी पूरी हो जाएगी। और जि, जिस जो मैं बात कर रहा था कि जो मेन रोड्स हैं जहां सुरक्षा व्यवस्था है, जिन गलियों में जिन मोहल्लों में सुरक्षा व्यवस्था तैनात नहीं है, सेना के आने से उन जगहों पे भी सुरक्षा व्यवस्था तैनात होगी।
तो लगता है संपर्क हमारा टूट गया है, लेकिन सवाल यहाँ पर यही खड़ा हो जाता है कि आखिर दिल्ली को कौन जला रहा है, क्योंकि एक तरफ पूरी तरह से सुरक्षा की बात की जाती है, दूसरी तरफ इस तरह के हालात बन जाते हैं कि 18 लोगों की मौत हो जाती है। अब दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट कर सेना को तैनात करने की मांग की है। उनका कहना है कि दिल्ली पुलिस इन हालातों को काबू करने में नाकाम रही है और हालात बेहद खराब हो चले हैं। लेकिन जिस तरह के हालात दिल्ली में भी बीते दिनों देखने को मिले, उसे कश्मीर के से हालातों को से कंपेयर किया जा रहा था। हालांकि अब जिस तरह से अजीत डोभाल ने दौरा किया, जायजा मौके पर जाकर लिया हालातों का, उसके बाद स्थिति को सामान्य बताया जा रहा है। लेकिन अब एक बार फिर से अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट के जरिए दिल्ली के हालातों को खराब बताते हुए सेना बुलाने की मांग दिल्ली में की है।